आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल anshu ka pakwan में। तो अगर आप सभी को मेरी recipe pasand आती हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे इस चैनल को subscribe ज़रूर kijiyega। तो आज मैं sarson ka saag बनाना बताऊंगी, वो भी दो तरीके से आज sarson ka saag बताएंगे, तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो इस तरह से मैंने एक केजी साग ले लिया है, जिसमें आधा केजी मैंने सरसों लिया है और आधा केजी मैंने पालक ले लिया है। आप चाहे तो यहाँ बाथू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से हमें छांट लेना है। अभी के मौसम में बहुत ही हरी भरी साग आ रही है मार्केट में, तो एक बार ज़रूर बनाइएगा मेरे तरीके से, एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। साग बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी खाने में। सबके अपने अपने तरीके होते हैं बनाने के, लेकिन एक बार मेरे तरीके से भी बनाकर देखिएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने सारे साग को छांट लिए हैं। अच्छी तरह से छांट लेना है और उसके बाद हमें इसे वॉश कर लेना है। तो साग को आप पहले काट कर वॉश ना करें, पहले छांट ले फिर उसको वॉश कर लीजिए। उसके बाद हमें इसको काट लेना है, बारीक बारीक इस तरह से काट लेना है। एक प्रेशर कुकर ले लेंगे और उसमें हम सारे साग को डाल देंगे। तो सारे साग को इस तरह से डाल दीजिए। उसमें हमें डाल देना है नमक। तो नमक डाल दीजिए और उसमें थोड़ा सा हमें पानी डाल लेना है। पानी की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं लेनी है क्योंकि साग में पानी छोड़ देता है। अब मैं यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे इसे डाल दूँगी। पाँच से छः सीटी आने तक इसे मीडियम फ्लेम पे हमें बॉईल कर लेना है। अब मैं कुकर हटाकर आपको दिखा रही हूँ ढक्कन। देखिए इस तरह से कुकर के ढक्कन को मैंने हटा लिया है, बिल्कुल साग पक चुकी है। अब इस तरह का हमें घोटने वाला ले लेना है। दाल जिससे हम घोटते हैं, पहले के सम ज़माने में लोग इसी चीज़ का यूज़ करते थे। और जब साग गर्म हो तो इसे अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। ये साग गर्म होती गर्म रहती है जब, उसी समय इससे मिक्स कीजिए, साग अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। अब मैं आधे साग को अलग निकाल लूँगी। तो मैं आधे साग को अलग बाउल में निकाल लूँगी और आधे का आपको दूसरे तरीके से बनाना बताऊँगी, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए अब मैं उसे ठंडा होने रख दी हूँ और दूसरे जो आधा साग बचा हुआ था उसे मैं गैस पे चढ़ा दी हूँ और उसके पानी को हमें सुखा लेना है। तो इस तरह से मिक्स करते हुए पानी को सुखा लीजिए। और देखिए इस तरह से पानी जब सूख जाए, पूरी अच्छी तरह से पानी सूख जाती है, फ्लेम को तेज़ कर दीजिएगा और इस तरह से हमें सुखा लेना है। अब मैं इसे एक अलग बाउल में निकाल लूँगी। तो इस तरह से हमें निकाल लेना है इस तरह से एक बाउल में, और इसे हम जब तक साइड रख देंगे। उसके बाद मैं बताऊंगी कि इसको कैसे बनाना है। तो चलिए दूसरे जो हमने ठंडा होने के लिए रखा था उसे मिक्सर में डाल लेना है, मिक्सर जार में, और इसको पीस लेना है। बस एक राउंड मिक्सी को घुमाना है, आपको ज़्यादा नहीं घुमाना। बस इसे मैं डाल ली हूँ और ढक्कन लगाकर अब मैं इसे पीस कर ले आती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैं इसे पीस कर ले आई हूँ। अब मैं आपको ढक्कन हटाकर दिखा रही हूँ। बस मैंने एक राउंड ही मिक्सी घुमाया है। देखिए इस तरह से मैंने पीस लिया है। तो अब मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितनी अच्छी तरह से ये पीस चुकी है। अब मैं यहाँ पे ले लूँगी एक बर्तन और उसमें मैं निकाल लूँगी। तो इस तरह से साग को आप निकाल लें और उसके बाद मैंने ले लिया है एक पैन। तो पैन मैंने ले लिया है, गैस को ऑन कर दिया है। पैन जब गर्म हो जाए तो उसमें एक चम्मच मैंने डाल दिया है Butter, और Butter डालने के बाद मैंने यहाँ एक चम्मच डाल दिया है काला सरसों। तो Mustard seeds डालकर आप बनाइए, ये सरसों का साग बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। और यहाँ साग की तासीर जो है ना बहुत ठंडी होती है, लेकिन ये सर्दियों में मिलते हैं तो लोग इसमें लहसुन डाल करके ही ज़्यादातर बनाते हैं। मैंने यहाँ पे ना तो टमाटर यूज़ किया है ना ही प्याज यूज़ किया है, तो आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा अगर टमाटर खाना हो तो। मैंने यहाँ पे नमक डाल लिया है, थोड़ा सा नमक आप अपने हिसाब से लीजिएगा क्योंकि पहले भी मैंने नमक ऐड कर रखा था। तो देखिए इस तरह से हमें इसके पानी को सुखा लेना है। अब मैं इसे साइड में रख दूँगी। यहाँ पे तड़का पैन ले लिया है मैंने और अब मैं इसे गर्म कर लूँगी। तो उसके बाद मैंने यहाँ डाल लिया है एक चम्मच Butter. Butter के बाद मैंने इसके साथ डाल लिया एक चम्मच तेल। Butter के साथ मैंने तेल इसलिए डाला है कि Butter जले ना। अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ सूखी लाल मिर्च और एक चम्मच मैंने फिर से बारीक कटा हुआ लहसुन ले लिया है। तो अब मैं लगाऊंगी इसका तड़का। तो देखिए अब मैं लगा दूंगी साग में तड़का। वाओ, कितनी अच्छी तरह से देखिए लग रहा है ना देखने में कितना अच्छा, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए अब मैं दूसरा बता देती हूँ, दूसरा method. तो देखिए मैंने जो आधा साग निकाल कर रखा था, तो अब मैं देखिए इस तरह से इसमें नमक डाल लूँगी और नमक डालने के बाद हमें इसमें कच्चा डाल लेना है, कच्चा लहसुन। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच कच्चा लहसुन ले ली हूँ। आपको अगर इसे करंटली नहीं बनाना तो आप इसे ऐसे ही फ्रीज़ में रख सकते हैं दो से तीन दिन। और इसमें कच्चा सरसों का तेल मैंने डाल दिया है। तो जब आपको बनाना हो उस टाइम आप इसमें कच्चा सरसों तेल और कच्चा यहाँ पे लहसुन और यहाँ पे हरी मिर्च डालिएगा। अगर आपको खाना है तब आप इसमें मिक्स कीजिए, नहीं तो आप यूं ही इसे फ्रीज़ में रख सकते हैं दो से तीन दिन तक। तो इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए कितनी अच्छी तरह से ये बन कर के तैयार हो चुकी है। इसमें कुछ भी नहीं मिक्स कीजिएगा, तो आप इसे फ्रीज़ में स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से ये साग हमारी दो तरीके से बन कर के तैयार हो चुकी है। अगर आप सभी को मेरी recipe pasand आती हो तो मेरे इस चैनल को subscribe kijiyega, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई recipe के साथ। Thanks.